हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे छह ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर, जो कि Gujarat Titans versus Chennai Super King के बीच मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, ये स्पेशल ग्रैंड लीग की वीडियो रहने वाली है और यहाँ पर हम लोग केवल और केवल ग्रैंड लीग की बात करेंगे, क्योंकि स्मॉल लीग की टीम तो आप लोग अपने से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग के लिए मैं लाया हूँ बहुत ही स्पेशल ग्रैंड लीग की टीम, जो कि इस मुकाबले में आपको जिता भी सकती है। तो दोस्तों, ग्रैंड लीग की टीम डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टैट्स के ऊपर। तो यह मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। तो यहाँ पर चेस करने वाली टीम का रिकॉर्ड अच्छा रहा है। हाईएस्ट स्कोर दोस्तों देख सकते हैं अच्छा खासा है, एवरेज स्कोर 160 का है। और वहीं बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको बड़ी बाउंड्रीज देखने को मिलेगी। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता रखा है, एक स्पेशल एनालिसिस वाली वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, तो नहीं देखे तो देख लीजिए। यहाँ पर फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है स्पिन बॉलर के मुताबिक, और खास करके फर्स्ट इनिंग में। और रिसेंट के जो पांच मुकाबले हुए हैं उनमें से दोस्तों चार मुकाबले यहाँ पर चेस करते हुए टीम जीती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी, जहाँ तक चांसेस है कि बॉलिंग ही लेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो दोनों टीम्स के बीच दो मुकाबले खेले गए हैं, दोनों को दोनों मुकाबला गुजरात ही जीती है। पिछले साल दोनों मुकाबला खेला गया था, एक मुकाबला तीन विकेट से जीती थी गुजरात और एक मुकाबला सात विकेट से। और वहीं रिसेंट फॉर्म की बात करें तो गुजरात का रिसेंट फॉर्म यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि पिछले साल जो रिसेंट के पांच मुकाबले खेलते हुए आ रही है, अपना पिछला चार मुकाबला जीती है। और वहीं चेन्नई का रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं बहुत ही बुरा है, क्योंकि पिछले साल चेन्नई सुपर किंग उतने अच्छे फॉर्म में नहीं थी दोस्तों। अब उसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर जो पिछले साल जो पिछले साल दोस्तों दोनों टीम्स के बीच दो मुकाबले खेले गए उनमें से कौन कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, जिसे देखकर आपको अपने से भी टीम बना सकते हैं और आप लोग को एक अंदाजा लग जाएगा कौन सा प्लेयर एक हेड टू हेड का रिकॉर्ड अच्छा रखता है। तो ऋतुराज गायकवाड़ दोस्तों अच्छा परफॉर्मेंस किए थे गुजरात के खिलाफ पिछले साल तिहत्तर रन और तिरपन रन। और वहीं बात करें अंबाती रायडू और शिवम दुबे और दोस्तों रविंद्र जडेजा बाईस रन बनाए थे। वहीं बात कर लेते हैं गुजरात की तरफ से तो रिद्धिमान साहा एक मुकाबले में सिक्सटी सेवन रन और बाकी डेविड मिलर का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा था। और वहीं बात करें बाकी सारे बैट्समैन एवरेज खेले थे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो एम थेक्सीना और एम पटिनारा की बात करें तो दो दो विकेट लिए थे, लेकिन ये लोग अभी अवेलेबल नहीं हैं। और वहीं बात करें गुजरात की तरफ से तो इस मुकाबले में अल्जारी जोसेफ और मोहम्मद शमी आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे, तीन तीन विकेट लिए थे दो मुकाबले में। अब ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लेइंग इलेवन के ऊपर। ये सारा डिटेल मैं आपको इसीलिए रिवाइज कर दे रहा हूँ क्योंकि मैं जो अभी ग्रैंड लीग की टीम बताऊंगा उसमें आपको कंफ्यूजन ना हो। तो गुजरात टाइटंस की तरफ से दोस्तों यहाँ पर आपको मैथ्यू वेड और शुभमन गिल ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। फिर तीसरे नंबर पर Kane Williamson, Sai Sudharsan, Hardik Pandya, Abhinav Manohar, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Alzarri Joseph, Shivam Mavi और मोहम्मद शमी। स्टार्टिंग में और पावर प्ले में आपको मोहम्मद शमी और शिवम मावी बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में मोहम्मद शमी और अल्जारी जोसेफ। वहीं बात करें चेन्नई की तरफ से तो ये रहेगी प्लेइंग इलेवन, इधर से आप लोग देख लीजिए। और पावर प्ले में दीपक चहर, देशपांडे बॉलिंग कराएंगे और आखिरी ओवर में डी प्रिटोरियस और देशपांडे। और यहाँ पर चेंजेस हो सकता है, यहाँ पर आपको बेन स्टोक्स भी स्टार्टिंग में बॉलिंग कराते हुए दिख सकते हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर प्लेइंग इलेवन। अब ग्रैंड लीग की टीम डिस्कस करने से पहले बात कर लेते हैं बहुत ही शानदार एप्लीकेशन माई इलेवन सर्कल के बारे में।
तो यहाँ पर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जल्द से जल्द डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं जो सेकंड प्राइस है वो एक करोड़ रुपये रखा गया, तो आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि फर्स्ट प्राइस कितना बड़ा होगा। और जो मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, अगर आप लोग हमारे लिंक से डाउनलोड करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये का शानदार welcome bonus भी देखने को मिलेगा। और यहीं पर आपको ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी देखने को मिलेगा, जैसे आप लोग यहाँ पर पहला बार रुपीज़ ऐड कीजिएगा तो। जल्द से जल्द दोस्तों जाइए, लिंक मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड कर लीजिए। और इस गेम में वित्त जोखिम शामिल और इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने जोखिम पर खेलें। उसके बाद दोस्तों ये रिसेंट परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड है, तो इधर से आप लोग देख लीजिए, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। और ये पिछले साल का रिकॉर्ड है दोस्तों, गुजरात की जो प्लेयर्स थे कौन से ज़्यादा रन बनाए थे, कौन से ज़्यादा विकेट लिए थे, तो ये सारे डिटेल मैंने आपको बता रखा है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे स्पेशल ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूँगा कि जो लोग चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको मिलती रहे। और टेलीग्राम पर आप लोग जल्द से जल्द जाकर जुड़ जाइए। तो बात कर लेते हैं जो सबसे पहले हमारी ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। तो दोस्तों जो मेरी पहली टीम रहेगी वहां पर मैंने विकेट कीपर में डी कॉनवे को लूंगा और मैथ्यू वेड को, दोनों के दोनों ओपनिंग करेंगे। और दोस्तों जो मेरी पहली टीम रहेगी थोड़ी बहुत कह सकते हैं सेफ टीम रहेगी और धीरे धीरे करके मैं स्पेशल टीम आपको दिखाते चलूँगा। तो आप लोग वीडियो के साथ बने रहना है, बिल्कुल भी स्किप ना करना है, मतलब मत कीजिएगा, नहीं तो दोस्तों आपको अच्छे समझ में नहीं आएगा। बैटिंग सेक्शन से बात कर लेते हैं तो दोस्तों शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ को मैंने लिया हुआ है और दोनों प्लेयर्स ऐसे हैं जिनका हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है एक दूसरे टीम के खिलाफ। और वहीं दोस्तों केन विलियमसन को यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे। नीचे से बात करें तो दोस्तों अंबाती रायडू को भी अभी मैं आपको लेकर दिखाऊंगा कैसे आपको टीम कॉम्बिनेशन बनानी है, तो आप लोग बस दोस्तों वीडियो के साथ बने रहना है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने रविंद्र जडेजा को लिया है, बेन स्टोक्स और हार्दिक पांड्या। और बॉलिंग सेक्शन से राशिद खान, दीपक चाहर और मोहम्मद शमी। तो जो मेरी पहली ग्रैंड लीग की टीम रहेगी ये दोस्तों एक तरह से कह सकते हैं कि बैलेंस टीम रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पर मैं ग्रैंड लीग के हिसाब से सेलेक्ट करूंगा। तो दोस्तों सभी लोग यहाँ पर कैप्टन बना रहे होंगे हार्दिक पांड्या को, नहीं तो बेन स्टोक्स को। लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए ये जो मेरी टीम है ये दोस्तों स्मॉल लीग में आप लोग इस टीम के साथ जा सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन सेफ रख के। लेकिन जो यहाँ पर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन रखूंगा वो ग्रैंड लीग के हिसाब से बहुत ही बेस्ट रहने रहेंगे। तो यहाँ पर मैं कैप्टन बना रहा हूँ ऋतुराज गायकवाड़ को और वाइस कैप्टन शुभमन गिल को। ऋतुराज गायकवाड़ को यहाँ पर मैं कप्तान इसलिए बना रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आपको पता है कि पिछले साल एक मुकाबले में तिहत्तर रन बनाए थे हेड टू हेड में और एक मुकाबले में पचास प्लस स्कोर, मतलब दोनों मुकाबले में पचास प्लस स्कोर किए थे। तो इस मुकाबले के लिए बहुत ही बेस्ट रहेंगे कप्तान के लिए और वाइस कैप्टन के लिए शुभमन गिल। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम की प्रीव्यू फिर अगली ग्रैंड लीग टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी यहाँ पर हमारी जो पहली ग्रैंड लीग टीम की प्रीव्यू रहेगी। और ये जो मैं टीम कॉम्बिनेशन आपको अब यहाँ पर समझा दे रहा हूँ, ये जो मेरी टीम कॉम्बिनेशन है दोस्तों बैट्समैन को फेवर करते हुए ये रहने वाली है। यहाँ पर मैं दोनों टीम्स की तरफ से ओपनर्स पर ज़्यादा फोकस किया हूँ। इधर से मैं डी कॉनवे को ले रहा हूँ जो कि ओपनिंग करेंगे ऋतुराज गायकवाड़ के साथ, कैप्टन बना रहा हूँ गायकवाड़ को। शुभमन गिल को मैंने लिया है जो कि ओपनिंग करेंगे मैथ्यू वेड के साथ।
तो दोनों टीम्स की तरफ से दोनों ओपनर को मैंने लिया हुआ है। और वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में, तो मोहम्मद शमी, राशिद खान को मैंने लिया हुआ है यहाँ पर गुजरात की तरफ से, और दीपक चहर एक मैन बॉलर लिया चेन्नई की तरफ से। ऑलराउंडर मिलाकर हमने तीन बॉलर ले लिया है दोस्तों, इधर से भी ऑलराउंडर मिलाकर हमने तीन बॉलर लिया हुआ है। और दोनों टीम्स की तरफ से दोस्तों यहाँ पर मैंने दो दो फास्ट बॉलर और एक एक स्पिन बॉलर को मैंने लिया हुआ है। तो ये जो मेरी टीम रहेगी दोस्तों टॉप ऑर्डर को बैट्समैन को फेवर करते हुए टीम रहेगी। अब बात कर लेते हैं दूसरी टीम के ऊपर। तो जो मेरी दूसरी टीम रहेगी दोस्तों ये बिल्कुल अपोजिट रहेगी। यहाँ पर मैंने टॉप ऑर्डर में दोनों टीम्स की तरफ से एक एक ओपनर को ड्रॉप किया हुआ है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया है शुभमन गिल को और कप्तान में बना रहा हूँ केन विलियमसन, और इनको कप्तान मैं क्यों बना रहा हूँ वो भी मैं आपको अभी समझा रहा हूँ। तो जैसे मैंने आपको बताया कि दोनों टीम्स की तरफ से मैंने एक एक ओपनर को नहीं लिया हुआ है। इधर से मैंने नहीं लिया है दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ को, क्योंकि पिछला टीम में मैंने उनको कप्तान बनाया हुआ है, और इस टीम में मैंने यहाँ पर लिया नहीं लिया है दोस्तों विकेट कीपर मैथ्यू वेड को। तो जाहिर सी बात है दोस्तों अगर टॉप ऑर्डर में अगर गुजरात की तरफ से अगर एक प्लेयर आउट हो जाता है तो केन विलियमसन जो कि मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है आते हैं पहले बैटिंग करने दोस्तों, तो इनके ऊपर थोड़ा ज़्यादा दारोमदार रहेगा, तो ये अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, इसलिए दोस्तों मैंने इनको कप्तान बनाया हुआ है। और यहाँ पर मैं वाइस कैप्टन दीपक चहर को इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप सभी को पता है कि दीपक चहर पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। तो जाहिर सी बात है अगर दोस्तों मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि मैथ्यू वेड आउट होंगे तो दीपक चहर पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, तो ये हो सके इनको आउट करेंगे, तो इसलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन रखा हुआ है। और इधर से मैंने मोहम्मद शमी को भी लिया हुआ है जो कि पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, तो इधर से मैंने ऋतुराज गायकवाड़ को नहीं लिया है ये सोचकर कि मोहम्मद शमी उनको आउट कर देंगे। और ऑलराउंडर्स पर मैंने ज़्यादा फोकस इसलिए किया है क्योंकि दोस्तों टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स अगर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते हैं तो ऑलराउंडर्स के ऊपर थोड़ा ज़्यादा दारोमदार रहेगा और ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएंगे, तो इन लिए दोस्तों इनको मैंने लिया हुआ है। तो रविंद्र जडेजा को मैंने ले रहा हूँ, बेन स्टोक्स, मोहन अली और हार्दिक पांड्या। और इधर से मैंने रायडू को भी लिया हुआ है जो कि रायडू अंडररेटेड प्लेयर रहेंगे, तो इस मुकाबले में आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही बेस्ट रहेंगे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी दूसरी ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं तीसरी टीम के ऊपर। तो दोस्तों जो मेरी तीसरी टीम रहेगी पूरी की पूरी गुजरात टाइटंस को फेवर करते हुए टीम रहेगी। यहाँ पर मैं कप्तान बना रहा हूँ बेन स्टोक्स को और वाइस कैप्टन मोहम्मद शमी को। गुजरात को फेवर करते हुए टीम है तो मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि गुजरात की टीम टॉस जीतेगी और मैच भी जीतेगी। तो जाहिर सी बात है जो टीम टॉस जीतेगी ज़्यादातर चांसेस है कि यहाँ पर पहले बॉलिंग कराएगी। तो दोस्तों आपको मैंने बताया था कि स्टार्टिंग में यहाँ पर बॉलर्स को ज़्यादा मदद मिलती है, तो यहाँ पर मैंने गुजरात की तरफ से हार्दिक पांड्या, अल्जारी जोसेफ, राशिद खान और मोहम्मद शमी चार बॉलर को लिया हुआ है ऑलराउंडर मिलाकर। और गुजरात की तरफ से मैंने टॉप के तीनों बैट्समैन को लिया हुआ है, मैथ्यू वेड, शुभमन गिल और केन विलियमसन। ये सोचकर मैं टीम बना रहा हूँ कि गुजरात वन साइडेड जीतेगी क्योंकि दो बार चेन्नई को हरा भी चुकी है। और दोस्तों आपको सोच रहे हो कि मैं यहाँ पर गुजरात को फेवर करते हुए टीम बना रहा हूँ, लेकिन कैप्टन मैंने बेन स्टोक्स को क्यों रखा है, क्योंकि आप लोगों ने कई कई मुकाबले में ऐसा देखे होंगे कि पूरा टीम अच्छा परफॉर्मेंस तो नहीं कर देती है और जीत भी जाती है, लेकिन जो अगली टीम हार जाती है उनके कुछ प्लेयर्स अच्छा खेल जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों मैंने बेन स्टोक्स को यहाँ पर कप्तान बनाया हुआ है।
अगर दोस्तों टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स इधर से अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे तो बेन स्टोक्स मिडल में आएंगे, बैटिंग और बॉलिंग दोनों कराएंगे। उसी हिसाब से मैंने कप्तान बनाया हुआ है। और चेन्नई की तरफ से मैंने कोई भी ओपनर को नहीं लिया होती है, केवल और केवल ग्रैंड लीग के लिए टीम रहने वाली है दोस्तों। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग अपने हिसाब से भी यहाँ पर टीम में चेंजेस कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बेन स्टोक्स को ही कैप्टन बनाना है, आप लोग यहाँ पर शुभमन गिल, मैथ्यू वेड को भी बना सकते हैं, या तो दोस्तों राशिद खान, मोहम्मद शमी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। लेकिन आप लोग एक या टीम ऐसे बनाइएगा जो गुजरात को फेवर करते हुए रहे, एक टीम ऐसे बनाइएगा जो कि चेन्नई को फेवर करते हुए रहे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर चौथी टीम के ऊपर। तो ये जो टीम रहने वाली है ये दोस्तों चेन्नई को फेवर करते हुए टीम रहेगी। कप्तान ने बना रहा हूँ हार्दिक पांड्या को, वाइस कैप्टन डी प्रेटोरियस को। इधर से बात करें तो गुजरात की तरफ से मैं कोई भी ओपनर को नहीं लिया हूँ, चेन्नई की तरफ से मैंने दोनों ओपनर को लिया हुआ है। और यहीं पर गुजरात की तरफ से मैंने राहुल तेवतिया को लिया हुआ है, साई सुदर्शन को मैं ले रहा हूँ, केन विलियमसन। और यहाँ पर मैं ऑलराउंडर मिलाकर मतलब चार बॉलर लिया हूँ चेन्नई की तरफ से, और ऑलराउंडर मिलाकर मैंने तीन बॉलर लिया हूँ गुजरात की तरफ से। Captain Hardik Pandya, vice captain D Pretorius. और डी प्रेटोरियस आखिरी को बार बॉलिंग कराएंगे तो इनको विकेट तो मिलेगा ही, तो इस हिसाब से यहाँ पर मैंने ये चेन्नई का फेवर करते हुए टीम बनाया है। और कप्तान मैंने बना रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर गुजरात के प्लेयर हार्दिक पांड्या को। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके बाद पांचवी ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो जो मेरी पांचवी टीम रहने वाली है यहाँ पर मैं कप्तान बना रहा हूँ रविंद्र जडेजा को और वाइस कैप्टन राशिद खान को। ये जो मेरी टीम रहेगी दोस्तों थोड़ी बहुत कह सकते हैं कि मिडल ऑर्डर का फेवर करते हुए टीम रहेगी। यहाँ पर मैं दोनों टीम्स की तरफ से एक ओपनर शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ को लिया हूँ। बाकी दोस्तों मैंने एम एस धोनी, केन विलियमसन और अंबाती रायडू मतलब मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स पर ज़्यादा फोकस किया है। रविंद्र जडेजा को कैप्टन बना रहा हूँ, वाइस कैप्टन राशिद खान को। तीन मैंने यहाँ पर बॉलर को लिया हुआ है, यहाँ पर मैं शिवम मावी को ले रहा हूँ। तो ये दोस्तों मेरी रहेगी मिडिल ऑर्डर को फेवर करते हुए टीम, कैप्टन रविंद्र जडेजा और वाइस कैप्टन राशिद खान। और फाइनल टीम के लिए आपको टेलीग्राम पर जुड़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है और दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर छठी और आखिरी टीम के ऊपर। तो ये दोस्तों एक तरह से यूनिक टीम रहने वाली है। कैप्टन बना रहा हूँ डी कॉनवे को और वाइस कैप्टन मैथ्यू वेड को। और यहाँ पर मैं दो बैट्समैन के लिया हूँ अंबाती रायडू, केन विलियमसन। और यहाँ पर मैं चार ऑलराउंडर को लिया हूँ Ben Stokes, D Pretorius, Rahul Tewatia और यहाँ पर हार्दिक पांड्या। और तीन मैंने बॉलर को लिया है देश पांडे और अल्जारी जोसेफ और मोहम्मद शमी। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी छः ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको एक एक टीम अच्छे समझ में आई होगी। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।